So hi guys, now we'll start with the jaundice topic. जो jaundice होता है उसमें येलोइश हमारी स्किन कलर येलो हो जाता है और हमारी जो स्क्लेरा है वो येलो हो जाती है। तो ये येलो कलर किसकी वजह से आता है? तो that is a bilirubin pigment जिसकी वजह से कलर आता है। पहला जो केस है वो है अनकॉन्जुगेटेड का, दूसरा केस है कॉन्जुगेटेड का। अनकॉन्जुगेटेड है मतलब कि वो इनसॉल्यूबल है, वो हमारे ब्लड के अंदर सॉल्यूबल नहीं है, लेकिन जो कॉन्जुगेटेड होती है वो होता है सॉल्यूबल फॉर्म ऑफ बिलीरुबिन। तो पहला जो केस है हाइपर बिलीरुबिनीमिया का, that is unconjugated hyper बिलीरुबिनीमिया। ये जो है वो तीन रीजंस की वजह से होती है। पहला रीज़न है कि बिलीरुबिन की जो प्रोडक्शन है लिवर के अंदर वही इंक्रीज्ड है, वही ज़्यादा हो रही है। जो बिलीरुबिन की प्रोडक्शन होती है वो अनकॉन्जुगेटेड फॉर्म में ही होती है ना, उसके बाद जो है वो एंजाइम्स लगते हैं और उसकी कॉन्जुगेशन होती है, लेकिन पहले वो अनकॉन्जुगेटेड ही था, तो एक्सेस हुआ बिलीरुबिन का फॉर्मेशन। क्यों होता है एक्सेस? मान लो कि हमारे अंदर हीमोलिटिक अनीमिया हो जाए। हीमोलिटिक मतलब नाम से पता लग रहा है कि आरबीसीज की डिस्ट्रक्शन हो रही है, तो आरबीसी की जब डिस्ट्रक्शन होगी तो ऑब्वियसली उसके अंदर से हीम निकलेगा, और जो हीम निकलेगा वो क्या बनाता है, वो बिलीरुबिन बनाता है। तो अगर ज़्यादा ज़्यादा आरबीसीज टूटेंगे तो बिलीरुबिन की प्रोडक्शन भी इंक्रीज हो जाएगी। तो हीमोलिटिक अनीमिया, पर्नीशियस अनीमिया, इन सब में। Second reason is reduced hepatic uptake. ये कैसे हो सकता है? जो हमारा मेम्ब्रेन कैरियर सिस्टम है हिपैटोसाइट्स के अंदर, वो कैरियर सिस्टम में कोई म्यूटेशन आ जाए या फिर वहाँ पे क्या हो जाए कि ड्रग इंटरफेयर कर ले। जब ड्रग इंटरफेरेंस होती है उस कैरियर सिस्टम में, जिसकी वजह से ये जो हमारा बिलीरुबिन है वो एंटर नहीं कर पाता, तो that is reduced hepatic uptake. Third is impaired bilirubin conjugation. जैसे कि कॉन्जुगेशन कब कम हो सकती है, जो सिरहोसिस है, मान लो सिरहोसिस हुआ हुआ है या फिर कोई हेपेटाइटिस हुआ हुआ है, चाहे वो वायरल फॉर्म में है, चाहे वो ड्रग इंड्यूस्ड है या टॉक्सिन इंड्यूस्ड, कोई भी हेपेटाइटिस है, तो मतलब कि लिवर अपना काम नहीं कर पा रहा है और लिवर का काम है कॉन्जुगेशन करना। तो इम्पेयर्ड बिलीरुबिन जब कॉन्जुगेशन होगी, मतलब वो अनकॉन्जुगेटेड फॉर्म जो है वो ज़्यादा होगी, तो that will cause unconjugated hyperbilirubinemia. तो ये तीन हम लोगों ने अनकॉन्जुगेटेड के बारे में पढ़ लिए। Then comes the conjugated hyperbilirubinemia. पहला जो केस है that is hepatocellular excretion. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब कि लिवर जो है वो एक्सक्रीट नहीं कर पा रहा है। अब जो लिवर होता है, लिवर के हमने फर्स्ट लेक्चर में उसकी एनाटॉमी के बारे में पढ़ा था, तो हमने बोला था कि जैसे ये हिपैटोसाइट्स हैं, ये पूरा एक साइनोसॉइड वाला पूरा स्ट्रक्चर है और ये पूरा एक अलग, तो इसके बीच में एक ऐसे पतली सी गली निकलती है, that is a canaliculi. तो वो कैनालिकुलाई आगे बाइल डक्ट में जाके गिराती है बाइल को। तो ये जो बाइल निकलेगा यहाँ से कैनालिकुलाई में से, वहाँ पे वो वाले एरिया में ड्रग इंड्यूस्ड कैनालिकुलर मेम्ब्रेन का, ये जो कैनालिकुलाई है उसकी मेम्ब्रेन में डिसफंक्शन आ गया है कि वहाँ पे सिक्रीट ही नहीं हो पा रहा बाइल, तो भी जो बाइल है that is decreased hepatocellular excretion की हिपैटिक सेल में हिपैटिक सेल में से सिक्रीशन नहीं हो पा रही है कैनालिकुलाई में। नेक्स्ट जो है that is impaired bile flow, मतलब कि बाइल निकल चुका है, जो बिलीरुबिन है वो जा चुका है कैनालिकुलाई में, लेकिन वो फ्लो नहीं कर पा रहा है। इसका क्या रीज़न हो सकता है? मान लो वहाँ पे जो पैंक्रियाज था वहाँ पे हो चुका है कार्सिनोमा, पैंक्रियाज का कार्सिनोमा हो चुका है, तो वो क्या करेगा, वो एक्सटर्नल कॉम्प्रेशन करेगा। एक ये हो गया। दूसरा हमें पता है कि गॉल ब्लैडर में ये जो बाइल है वो स्टोर होता है और वहाँ से सीक्रेट होता है, तो गॉल स्टोन्स हो जाए अगर तो भी ये जो बाइल का फ्लो है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो जाएगा। So these are the some reasons of hyperbilirubinemia which will lead to jaundice. Then comes the pathophysiology of jaundice. हमने जैसे दो टाइप्स के बिलीरुबिन की बात की है, वैसे ही यहाँ पे भी जो अनकॉन्जुगेटेड फॉर्म है, जैसे कि हमने बताया कि वो इनसॉल्युबल फॉर्म है, अगर वो इनसॉल्युबल है तो वो किसी वाटर में तो नहीं जा सकती, तो that is कि वो यूरिन के अंदर नहीं निकल सकती। तो यूरिन के अंदर अगर नहीं जाएगी तो वो कहाँ जाए बेचारा, जब बिलीरुबिन इतना इतना बढ़ रहा है, तो फिर क्या होगा, वो टिश्यूज़ के अंदर डिफ्यूज़ होना शुरू हो जाएगा। मेनली कौन से टिश्यू में जाता है, that is brain. और इन्फेंट्स के केस में तो ब्रेन जब में जब चले जाता है तो वो टॉक्सिक इंजरी कॉज करता है, जैसे कि एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटेलिस में, जो कि तब होती है जब हमारी ब्लड की इनकम्पैटिबिलिटी हो जाती है, जैसे कि मदर में एंटीबॉडीज़ थी फीटस के ब्लड के खिलाफ, तो वो जो रिएक्शन होती है उसे बोलते हैं एरिथ्रोब्लास्टोसिस। तो उसकी वजह से क्या हुआ कि अब अनकॉन्जुगेटेड जो बिलीरुबिन था वो इंक्रीज हो गया हमारे ब्रेन के अंदर। ये जो मैंने आपको केस बोला है this is haemolysis का केस, कि जो आरबीसीज हैं उसकी डिस्ट्रक्शन हो रही है। अब वो उसकी जो डिस्ट्रक्शन होती है, क्यों होती है डिस्ट्रक्शन, किसके, नियोनेट्स के आरबीसी की मदर की एंटीबॉडीज से, क्योंकि मदर की एंटीबॉडीज़ के लिए ये जो हमारा ये जो नियोनेट का आरबीसी है वो एक एंटीजन है ना, वो एक एंटीजन है। तो अब हीमोलिसिस होगी तो फिर अनकॉन्जुगेटेड जो बिलीरुबिन है उसका लेवल इंक्रीज हो जाएगा, तो उसकी वजह से क्या होगा, कर्निक्टेरस, जो कि न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशंस शो करता है। नेक्स्ट is conjugated bilirubin, जो कि सॉल्युबल फॉर्म है। अब सॉल्युबल फॉर्म है तो वो यूरिन के अंदर एक्सक्रीट हो सकती है, so yeah it can be excreted. Normal bilirubin is 1.2 milligram per decilitre और इसके टू के ज़्यादा हो जाए तो फिर that will show the manifestations.
Then comes the neonatal jaundice. ये वाला जो jaundice है वो कर्निक्टेरस नहीं है, ये jaundice फिजियोलॉजिकल jaundice है। इसमें क्या होता है कि जो नियोनेट्स होते हैं ना, उनके अंदर जो ये वाला सिस्टम है बाइल को एक्सक्रीट करने का और ये जो हिपैटोसेलुलर मशीनरी है, ये इस वाला सिस्टम मैच्योर नहीं होता। ये मैच्योर होता है टू वीक्स के बाद। तो इसके दौरान क्या होता है कि बच्चों को jaundice हो जाता है। तो it is very common, almost सब बच्चों को ही पहले दो हफ्तों में jaundice हो जाता है बिकॉज उनके अंदर मैच्योरेशन नहीं होती बाइल एक्सक्रीशन वाले सिस्टम की। प्लस क्या होता है कि जो ब्रेस्ट मिल्क होता है उसके अंदर बिलीरुबिन डीकॉन्जुगेशन एंजाइम्स होते हैं, तो फिर वो भी अनकॉन्जुगेटेड फॉर्म्स को इंक्रीज कर देंगे और हाइपरबिलीरुबिनीमिया में कंट्रीब्यूट करेंगे। Next is hereditary hyperbilirubinemias. Hereditary में सबसे पहला आता है गिलबर्ट सिंड्रोम। तो गिलबर्ट सिंड्रोम में क्या होता है, जो ग्लूकोयूरोनोसाइल ट्रांसफरेज है U G T one A one, उसमें आती है म्यूटेशन, उसका लेवल जो है वो कम हो जाता है। ये वाला जो एंजाइम है वो क्या करता है, वो कॉन्जुगेशन में हेल्प करता है हमारे बिलीरुबिन की। अब अगर कॉन्जुगेशन नहीं हुई होगी तो ऑब्वियसली जो अनकॉन्जुगेटेड फॉर्म है वो इंक्रीज हो जाएगी हमारी बॉडी में, और वही जो है अगर इंक्रीज हो जाए, सिवियर हो जाए, ज़्यादा हो जाए ये वाला एंजाइम उल्टा, तो क्या होगा, तो that is Crigler Najjar syndrome, whatever is pronunciation is Crigler Najjar syndrome. ये जो है this is fatal in infancy, although it is rare and ये जो गिलबर्ट सिंड्रोम वाला ये लो लेवल है ये कॉमन है एज कम्पेयर्ड, ये सेवन परसेंट पॉपुलेशन में होता है। जो इंक्रीज वाला है that is a rare condition. The second one is Dubin Johnson syndrome. इसमें क्या होता है, इसमें डिफेक्ट जो आता है वो आता है ट्रांसपोर्ट प्रोटीन में। ट्रांसपोर्ट प्रोटीन जो बिलीरुबिन है, कॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन जो है उसने कैनालिकुलाई में आना है। मैंने वही बताया था ना कि यहाँ से हिपैटोसाइट्स हैं, यहाँ पे एक गली से निकलती है कैनालिकुलाई, तो यहाँ से जो हिपैटिक से जो उसने कैनालिकुलाई में आना है, जो ट्रांसपोर्टेशन होनी है एक प्रोटीन के थ्रू, वो प्रोटीन डिफेक्टिव है। तो मतलब कि हाँ कॉन्जुगेशन हो चुकी है लेकिन वो उसमें नहीं जा पा रहा, किसमें, कैनालिकुलाई में मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पा रहा है। तो इसमें कौन सी हाइपरबिलीरुबिनीमिया होता है, कॉन्जुगेटेड फॉर्म का। ऊपर वाले में unconjugated and this one conjugated. तो ये हम लोगों ने कुछ बातें की jaundice के बारे में। If you have any query you can ask, and if you like the video please subscribe. Thank you.